आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, so today our question is is greatest integer function x is continuous everywhere? तो हमसे पूछ रहा है कि greatest integer function f of x is equals to greatest integer of x क्या कंटिन्यूअस है एवरीवेयर? ठीक है, तो ये हमें बताना है कि क्या ये कंटिन्यूअस है एवरीवेयर। तो पहले तो अगर हम एवरीवेयर की बात करें तो एवरीवेयर में x कुछ भी ले सकते हैं हम, राइट, यानी हमें हर जगह दिखाना है x के लिए। तो यहाँ से अगर x को हम क्या करते हैं, लेट कर लेते हैं, let x is equals to कोई इंटीजर वैल्यू टू ले लेते हैं हम, ठीक है, let x be any two. तो उस, इस x is equals to two पे हम क्या करेंगे, चेक करेंगे कंटिन्यूटी। तो x is equals to two ले रहे हैं, तो यहाँ से f ऑफ टू की क्या वैल्यू आ जाएगी, f of two greatest integer of two. तो किसी इंटीजर का ग्रेटेस्ट इंटीजर वही इंटीजर होता है, तो ये तो टू आ गया। अब at x is equals to two पे चेक कर रहे हैं तो लेफ्ट हैंड लिमिट चेक करेंगे, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, limit h tends to zero f of two minus h, that is ये क्या हो जाएगा, limit h tends to zero f of two minus h greatest integer two minus h, ठीक है। और अगर हम अपने रियल लाइन पे देखते हैं, ठीक, ये रियल नंबर है, ये है अपना ज़ीरो, ये वन, ये टू और ये थ्री, तो टू माइनस एच ये थ्री है, ठीक है। टू माइनस एच कहाँ आएगा, कहीं यहाँ पे आएगा। एच जो होता है वो टेंस टू ज़ीरो है, मतलब बहुत ही छोटा नंबर है, तो टू माइनस एच वन और टू के बीच में आएगा, और वन और टू के बीच में कोई भी नंबर आता है तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होता है, उस नंबर के लेफ्ट साइड का इंटीजर नंबर, वो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर होता है। अगर टू माइनस एच यहाँ पे कहीं है तो उसके लेफ्ट साइड का इंटीजर क्या है, वन, तो ये क्या आ जाएगा, इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी। तो लेफ्ट हैंड लिमिट तो वन आ गई। अब राइट हैंड लिमिट की बात करें तो राइट हैंड लिमिट क्या हो जाएगा, limit h tends to zero f of two plus h, ठीक है, f of two plus h की बात करें तो ये क्या हो जाएगा, limit h tends to zero greatest integer of two plus h. Two plus h पे क्या होता है, टू प्लस एच यानी टू से ज़्यादा, थोड़ा सा ज़्यादा, तो टू से थोड़ा ज़्यादा यहाँ कहीं होगा, तो इसके लेफ्ट साइड का इंटीजर क्या होगा, टू होगा, तो इसके लिए ये वैल्यू क्या आ जाएगी, टू। तो यहाँ से अगर हम देख रहे हैं तो लेफ्ट हैंड लिमिट तो वन है और राइट हैंड लिमिट टू है, और एफ ऑफ टू क्या है, टू है। तो यहाँ से हम ये कह सकते हैं कि left hand limit is not equals to right hand limit. तो ये क्या हो जाएगा कि फंक्शन कंटिन्यूस नहीं होगा, एवरीवेयर तो कंटिन्यूस नहीं होगा। तो यहाँ से लिखेंगे hence greatest integer function f of x is equals to greatest integer of x is not continuous एवरीवेयर, ठीक है, एवरीवेयर कंटिन्यूअस नहीं होगा। तो कंटिन्यूअस कहाँ होगा? कंटिन्यूअस नॉन इंटीजर्स वैल्यू पे ये कंटिन्यूअस होगा। अगर हम इंटीजर वैल्यू नहीं रखेंगे तो उस पॉइंट पे ये कंटिन्यूअस होगा। जब अगर हम x की जगह इंटीजर, कोई भी इंटीजर वैल्यू ले लेते हैं x की जगह, तो वहाँ पे ये फंक्शन हमारा कंटिन्यूअस नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ से हमारा तो ये प्रूव हो गया कि ये जो फंक्शन है ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन एवरीवेयर तो कंटिन्यूअस नहीं है, ठीक। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।